दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel TKD study number one में। तो दोस्तों जैसा कि हमने पिछले वीडियो में जाना था types of network, local area network क्या है, Types of Network हमने हमने ये जाना था कि लोकल एरिया नेटवर्क क्या है, लैन मैन वैन इनके बारे में जाना था। आज उसी से मिलता जुलता टॉपिक है Topology. Topology में पढ़ेंगे हम टाइप Types of Topology. उससे पहले Topology के बारे में जानते हैं आखिर Topology kya hai. तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि मैं विकास कुमार लाता रहता हूं ऐसी ही वीडियो। और दोस्तों वीडियो को पूरा देखना लास्ट तक। Topology दोस्तों Topology kya hai दोस्तों Topology में पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं। Topology दोस्तों जब हम कोई नेटवर्क बनाते हैं उस नेटवर्क में हम फिजिकली रूप से डिवाइस को, कंप्यूटर्स को या फिर केबल्स को किस प्रकार से लगाते हैं, उसको लगाने का जो तरीका होता है या फिर हमें लगाने के बाद जो वो एक नेटवर्क बनता है वो हमें अपनी आंखों से किस तरह का दिखाई देता है, किस प्रकार का दिखता है, उसको हम क्या बोलते हैं, Topology. Topology kya hai, जब हम नेटवर्क बनाते हैं उसमें कंप्यूटर्स को कनेक्टेड करते हैं फिजिकली रूप से, ट्रांसमिशन मीडिया का यूज करके कंप्यूटर को और डिवाइस को जब हम कनेक्ट करते हैं तो वो Topology कहलाती है, physical topology. ये छह प्रकार की Topology होती है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। दोस्तों पहले जान लेते हैं topology. Topology is the method in which nodes are connected together in local area network. दोस्तों लोकल एरिया नेटवर्क को बनाने के लिए जब हम आपस में कंप्यूटर्स को और डिवाइस को कनेक्ट करते हैं वह physical transmission media, physical transmission media के द्वारा। ट्रांसमिशन मीडिया पर मैं पीछे lecture अपलोड कर चुका हूँ ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में, आप उस वो वाला lecture देख लेना, अच्छे से समझ आ जाएगा। दोस्तों ट्रांसमिशन, physical ट्रांसमिशन मीडिया के द्वारा जब हम कुछ कंप्यूटर्स को, डिवाइस को जब हम आपस में कनेक्ट करते हैं लोकल एरिया नेटवर्क बनाने के लिए, दोस्तों वो क्या कहलाता है, वो नेटवर्क जो कहलाता है फिजिकली रूप से, उसकी जो संरचना होती है दोस्तों, मान लीजिए एक कंप्यूटर यहाँ पर है, ऐसे ही एक कंप्यूटर यहाँ पर है, एक कंप्यूटर यहाँ पर है कनेक्टेड, एक कंप्यूटर यहाँ पर है, ये चारों कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड है। तो ये क्या है दोस्तों, Topology है। ये क्या है, एक Topology जो कि हमें दिख रही है, लेकिन ये क्या है, Topology है, क्योंकि ये चारों कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड है, इसको हम नेटवर्क कह सकते हैं। इसकी जो संरचना है दोस्तों Topology है ये। और दोस्तों Topology की बात करी जाए तो दोस्तों Topology दो प्रकार की होती है, physical topology और logical topology. फिजिकल से मतलब जो कि फिजिकली रूप से जो हमें आंखों से दिखती है, और लॉजिक लॉजिकल जिसमें कि सिग्नल ट्रेवल हो रहे होते, सिग्नल्स ट्रेवल हो रहे होते, उसमें हमें ये नहीं पता चलता कि सिग्नल्स ए कंप्यूटर ने बी कंप्यूटर को सेंड किया है डाटा या बी कंप्यूटर ने ए कंप्यूटर को सेंड किया है डाटा। जैसा देखते हैं दोस्तों, जैसे कि physical topology, मान लीजिए ये एक केबल है, इस केबल से कंप्यूटर कनेक्टेड है, एक कंप्यूटर यहाँ पर कनेक्टेड है, एक कंप्यूटर यहाँ पर कनेक्टेड है, एक कंप्यूटर यहाँ पर कनेक्टेड है। ऐसे ही कुछ कंप्यूटर यहाँ पर कनेक्टेड है, कुछ कंप्यूटर यहाँ पर कनेक्टेड है। ये क्या दोस्तों, ये bus topology है, bus topology है। तो इसमें क्या है दोस्तों, ये फिजिकली रूप से तो हमें दिख रही है कि हाँ bus topology है। मान लीजिए ए कंप्यूटर ने, ये एक कंप्यूटर है, ए कंप्यूटर है, ये बी कंप्यूटर है, ये सी कंप्यूटर, ये डी कंप्यूटर, ये ई कंप्यूटर। ए कंप्यूटर ने ई कंप्यूटर को डाटा सेंड किया, हो सकता है कि ए ने सेंड किया या फिर ई ने सेंड किया हो, इसका नहीं पता कि क्या पता ए ने ई को सेंड किया या फिर ई ने ए को सेंड किया। तो उसका जो, जो कि हमें, जिसमें हम मतलब कि लॉजिक, जिसमें हम लॉजिक लगा सकते हैं कि हाँ क्या पता नहीं कि ए ने सेंड किया डाटा या ई ने सेंड किया डाटा, तो उसको हम बोलते हैं logical topology, जिसके जो कि एग्जाम में भी नहीं आती लॉजिकल, logical topology. सिर्फ समझा रहा हूँ थोड़ा सा physical topology एग्जाम में या फिर किताबों में भी फिजिकली topology है। तो logical topology जिसमें हमें पता नहीं होता कि आखिर इसमें जो डाटा ट्रांसमिट हो रहा है वो किस डायरेक्शन में हो रहा है, वो फिजिकल वो होती है दोस्तों जो कि हमें दिखाई दे रही है आंखों से कि कुछ कंप्यूटर से जो एक केबल में कनेक्टेड है, उसको हम बोलते हैं physical topology. तो topology की बात करी जाए तो दोस्तों छह प्रकार की topology है। छह टोप छह प्रकार की topology में वैसे तो दोस्तों तीन या चार ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर क्वेश्चन आता है तो छह के छह के बारे में पता होना जरूरी है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, नंबर एक फिजिकल और लॉजिकल के बारे में मैं समझता हूँ कि आपके अच्छे से समझ आ गया होगा, और थोड़ा सा एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझा देता हूँ, अगर अभी भी नहीं आया तो अब आ जाएगा। दोस्तों मान लीजिए दो बंदे हैं, आपके दोस्त हैं, मान लीजिए मान लीजिए एक आपका अच्छा दोस्त है, एक दोनों ही अच्छे हैं। तो दोस्तों कुछ कैसे बंदे होते हैं कि अंदर से कुछ और बाहर से कुछ, आपने शायद देखा भी होगा। तो दोस्तों ऐसे ही है, जो अंदर से दिखाई दे रहा वो जो ऊपर से दिखाई दे रहा है वो अंदर से नहीं है, मतलब कभी-कभी आंखें भी धोखा खा जाती हैं। देखिए समझ लीजिए, जैसे कि मैंने बताया था अभी, इस कंप्यूटर ने, एक कंप्यूटर ये है, एक कंप्यूटर ये है, ये दोनों आपस में कनेक्टेड है। हो सकता है कि क्या ए ने बी को डाटा सेंड किया हो, या फिर हो सकता है बी ने ए को डाटा सेंड किया हो। ये क्या है, ये लॉजिक लग रहे हैं कि ये logical topology की कैटेगरी में आते हैं। और फिजिकली रूप से जो कि हमें ये दिखाई दे रहा है कि दो कंप्यूटर कनेक्टेड है केबल के थ्रू, ये physical topology होगी। अब समझ आ गया होगा दोस्तों। अब हम जान लेते हैं topology, types of topology, types of topology. Types of topology में हम जानेंगे नंबर एक पे। दोस्तों वैसे तो छह topology है physical topology में, लेकिन इंपॉर्टेंट तीन या चार ही हैं, लेकिन हम सभी के बारे में जानेंगे क्योंकि एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ जाए तो अच्छे से पता होना जरूरी है। नंबर एक पर दोस्तों बस, bus topology, नंबर दो पे ring topology, ring topology. Number तीन पे दोस्तों star topology, star topology. और नंबर चार पे mesh topology, mesh topology. Number पाँच पे दोस्तों hybrid topology, नंबर पाँच पे hybrid topology. और नंबर छः पे bus ring star tree topology, tree tree topology. वैसा अब अगर बात की जाए कि इम्पोर्टेंट जो कि अधिकतर आज की डेट में यूज होती हैं, तो दोस्तों ring bus topology, star topology, mesh topology और कभी-कभी दोस्तों ring topology भी। ये दोस्तों वैसे तो ring topology का ज़्यादा यूज नहीं है, लेकिन star topology, bus topology और mesh topology इन तीनों का अधिक यूज़ है। लेकिन हम छः के छः के बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब हम जानते हैं bus topology के बारे में। तो दोस्तों आगे देखते हैं bus topology. चलिए bus topology के बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि हमने अभी Topology के बारे में जाना था, छह प्रकार की Topology होती। अब हम वन बाय वन यानी कि एक एक करके सबके बारे में अच्छे से समझेंगे। दोस्तों वैसे तो हम ऐसे भी बता सकते थे कि एक केबल है bus topology में, उससे बाकी सब कंप्यूटर कनेक्टेड है, ये बैकबोन केबल है, ये सब उससे नोट्स कनेक्टेड है। लेकिन दोस्तों ऐसा बताने में कुछ ज़्यादा बढ़िया बात नहीं थी, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ऐसा बताने में शायद कुछ दिनों तक आपकी शायद याद रहता। लेकिन दोस्तों अब मैंने कुछ अपनी टिप्स और ट्रिक के साथ लिखा है, बहुत ही इजी लैंग्वेज में। आप चाहे तो इसे वीडियो को रोक कर नोट कर लेना। दोस्तों इससे क्या है कि मैं आपको लिख कर भी और फिर प्रैक्टिकली कर कर भी समझाऊंगा हर एक Topology ऐसी वन बाय वन। तो उससे क्या होगा दोस्तों, आपकी अच्छे से समझ आएगा और आप एग्जाम में भी अच्छे से लिख पाओगे दोस्तों। तो चलिए अब जान लेते हैं bus topology. पहले ऊपर पढ़ेंगे फिर नीचे इसमें प्रैक्टिकली समझेंगे। दोस्तों bus topology, a bus topology जो network topology, सही बात है। bus topology क्या है, एक network topology. जिस मान लीजिए मैंने पीछे बताया था कि हम जब लोकल एरिया नेटवर्क बनाते हैं उसमें जब हम कंप्यूटर्स को कनेक्टेड करते हैं, उस कंप्यूटर को किस सीक्वेंस में यानी कि किस तरीके से कनेक्टेड करते हैं फिजिकली रूप से, तो वो हमारी Topology कहलाती है। तो इसलिए bus topology network topology है। Use in local area network, सही बात है, लोकल एरिया नेटवर्क के लिए टोपोलो Topology जितनी भी Topology है सभी का लोकल एरिया नेटवर्क में ही यूज होता है। In bus topology every nodes are connected to a single cable backbone, जिसको हम बैकबोन केबल भी बोलते हैं, उसके द्वारा सभी कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं। मान लीजिए ये एक सिंगल केबल है जिसको हम बैकबोन केबल बोलते हैं, इससे क्या है सभी कंप्यूटर कनेक्टेड है, ए कंप्यूटर, ये बी कंप्यूटर, ये सी कंप्यूटर, ये डी कंप्यूटर, ये ई कंप्यूटर। दोस्तों सभी कंप्यूटर क्या है, एक बैकबोन केबल यानी कि एक सिंगल केबल के थ्रू कनेक्टेड है। bus topology पैसिव Topology, सही बात है, bus topology पैसिव Topology, जिसका मतलब है दोस्तों कि one computer can send message, यानी कि one computer can send message at a time, यानी कि एक समय में एक ही कंप्यूटर मैसेज सेंड कर सकता है या फिर रिसीव कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए ए कंप्यूटर ने ई कंप्यूटर को डाटा सेंड किया, तो इस समय में ये जब इसका डाटा ई के पास जाएगा तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि ये ई के पास ही जाएगा, ये एक ये जो ए ने ई के लिए डाटा सेंड किया, ये यहाँ से जब ये सेंड करेगा ई के लिए डाटा तो ये दोस्तों डी के पास भी जाएगा, बी के पास भी, सी के पास भी, ई के पास भी। जिसका डाटा होगा वो उसको रिसीव करेगा, जिसका नहीं होगा वो रिसीव नहीं करेगा। तो दो, दोस्तों जब इसका डाटा ई के पास जा रहा होता है तो उस समय सी कंप्यूटर डी कंप्यूटर को डाटा सेंड नहीं कर सकता, या और वाई और भी कोई अदर कंप्यूटर किसी दूसरे कंप्यूटर को डाटा सेंड नहीं कर सकता। दोस्तों ये था इस छोटी सी डेफिनेशन में। दोस्तों आप इसे चाहे तो नोट कर लेना। अब दोस्तों मेन पॉइंट है एडवांटेज और डिसएडवांटेज। दोस्तों हाँ थोड़ा सा बता दो दोस्तों, ये जो कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं ये टी कनेक्टर के थ्रू आपस में यहाँ कनेक्टेड होते हैं केबल में। और दोस्तों ये केबल क्या है, ये Topology क्या है, लिमिटेड, यानी कि लिमिटेड केबल Topology है। इसमें हम ज़्यादा बड़ी Topology नहीं बना सकते, जिस अगर इस Topology को बड़ा करेंगे तो इस, इसकी स्पीड लो हो जाएगी। दोस्तों अब इसके एडवांटेज की बात करी जाए दोस्तों, एडवांटेज चलो ऐसी बता देते हैं। एडवांटेज है इसका, bus topology is a easier to install. दोस्तों bus topology को क्या है, इसका सब बहुत ही अच्छा एडवांटेज है कि इसे आसानी से यूज किया जा सकता है और बनाया जा सकता है। दोस्तों ए, ए, इसमें क्या है कि कॉस्ट इज लो, यानी कि इसमें कॉस्ट बहुत ही कम है। एक सिंगल केबल है जिसके थ्रू काफी सब बाकी सब कंप्यूटर कनेक्टेड है। तो दोस्तों और इसका एग्जांपल है cable are use less than star topology. दोस्तों इसमें जो इसका एडवांटेज है कि इसमें जो केबल यूज होती है वो star topology की केबल यूज होती है, जो कि रिलायबल Topology है। star topology जब हम आगे डिस्कस करेंगे तो अच्छे से बताएंगे star topology रिलायबल Topology है। लेकिन दोस्तों हाँ एक बात है जो कि एग्जाम में क्वेश्चन अधिक से अधिक बार आता है और आता ही रहता है, जैसे कि रिलायबल Topology है। तो दोस्तों अगर रिलायबल Topology में अगर यानी कि mesh topology और star topology दोनों ऑप्शन हो तो दोस्तों आपको mesh topology लगाना है। अगर star topology या mesh Topology mesh topology नहीं है तो आपको star topology लगाना है, क्योंकि अधिक से ज़्यादातर यूज mesh topology का है। लेकिन अगर बात करी जाए तो star topology भी रिलायबल topology है, लेकिन मोस्ट रिलायबल की बात करी जाए तो दोस्तों mesh topology होगी, जो कि हम आगे अच्छे से और समझाएंगे आपको। तो इसके एडवांटेज की बात कर ली, और इसमें इन BUS नेटवर्क दोस्तों एक, एक बहुत अच्छा एडवांटेज है इसका, if bus network if one node fail, यानी कि मान लीजिए एक कंप्यूटर कोई फेल हो जाए या बंद हो जाए, does not effect to other. मान लीजिए एक कंप्यूटर बंद हो गया तो इन बाकी कंप्यूटर्स पे इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला दोस्तों। ये थे इसके एडवांटेज, यानी कि if one node fail does not effect to other, एक कंप्यूटर फेल हो गया तो बाकी कम, बाकी जो नेटवर्क है उस पर उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला दोस्तों। सिक्योरिटी इज, दोस्तों इसका ये डिसएडवांटेज है, सिक्योरिटी इज लो, यानी कि सिक्योरिटी बिल्कुल नहीं है यहाँ पर, बहुत ही कम सिक्योरिटी है, क्योंकि इसमें एक सिंगल केबल लगी हुई है। सिक्योरिटी तो दोस्तों है ही नहीं, क्योंकि ए कंप्यूटर ने डाटा सेंड किया ई कंप्यूटर के लिए तो वो बी कंप्यूटर पे भी जा रही है, सी पे भी और डी पे भी, तो सिक्योरिटी नहीं है, ये इसका डिसएडवांटेज है। और डिसएडवांटेज है कि main cable backbone break the break the all network, यानी कि अगर मेन केबल यानी कि जो ब्रेक मेन केबल बैकबोन है ये ही अगर ब्रेक हो जाए तो सारा नेटवर्क बंद हो जाएगा। मान लीजिए ये केबल यहाँ से ब्रेक हो गई तो क्या नेटवर्क चलेगा दोस्तों? नहीं चलेगा, क्योंकि ये मेन केबल ब्रेक हो गई। तो ये इसका डिसएडवांटेज है कि मेन केबल अगर ब्रेक हो गई बैकबोन तो सारा नेटवर्क जो है वो बंद हो जाएगा। और इसका डिसएडवांटेज है दोस्तों इन के इफ मैन केबल, ये तो बता दिया तो, तो ये क्या है, एक लिमिटेड, इसका यूज क्या कर सकते हैं हम, लिमिटेड, लिमिटेड topology है ये, इसका ज़्यादा बड़ा यूज नहीं कर सकते, क्योंकि दोस्तों अगर इसका दायरा थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो इसकी जो स्पीड है वो बहुत ही कम हो जाएगी। तो दोस्तों वो ये इसका एडवांटेज था। और इसमें क्या दोस्तों, डिफिकल्ट टू ट्रेवल सूट, जो इसमें डाटा ट्रेवल हो रहा होता दोस्तों वो डिफिकल्ट होता। मान लीजिए इसने इसको डाटा सेंड किया, इसी समय अगर ये डाटा सेंड कर दे तो क्या होगा, भगदड़ मच जाएगी और डाटा ना ही इधर आएगा ना ही इधर होगा, किसी का डाटा किसी के पास नहीं जाएगा। तो ऐसा नहीं है इसमें, ये इसका डिसएडवांटेज है दोस्तों। तो अभी हमने बात करी bus topology. bus topology में क्या, एक सिंगल केबल है, बैकबोन केबल, और इसके जो दोनों छोर पर यानी कि एंड पर एक टर्मिनेटर लगा होता है, और A computer, B computer, C computer, इस तरह से कंप्यूटर इस केबल में टी कनेक्टर का यूज करके टी कनेक्टर की सहायता से जुड़े होते हैं मेन केबल बैकबोन में। तो दोस्तों मान लीजिए एक कंप्यूटर है, बी कंप्यूटर, दोस्तों इसमें क्या होगा, एक सर्वर होगा, बाकी सब उसके क्लाइंट होंगे या फिर वर्क स्टेशन होंगे। मान लीजिए इसने इनको इसके ई के लिए डाटा सेंड किया, तो ये नहीं कि इसने ई के लिए ही डाटा सेंड किया, ये सब भी उस डाटा को ये इन सब के पास भी वो डाटा एक समय को जाएगा, हालांकि चाहे ये रिसीव करे या ना करे, लेकिन डाटा जरूर जाएगा, क्योंकि इसमें कोई डिवाइस का यूज नहीं है, सिर्फ एक केबल के थ्रू एक कनेक्ट कंप्यूटर कनेक्टेड है, तो जाहिर सी बात है डाटा तो जाना ही है। और यहाँ पर सिक्योरिटी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये जो डाटा है ये सभी के पास जा रहा है एक समय में, चाहे वो रिसीव करे या ना करे, चाहे वो ई के ही पास, ई के ही लिए डाटा आया, लेकिन इनके पास भी जाएगा। तो दोस्तों ये थी bus topology, इसके एडवांटेज यानी कि क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है वो भी मैंने बताया कि ये bus topology में ये सिक्योरिटी बहुत कम है और मेन केबल ब्रेक हो जाए तो पूरा नेटवर्क बंद हो जाएगा। लेकिन हाँ एडवांटेज है इसका कि एक क्या एक नोड्स अगर बंद हो जाए तो पूरे जो Topology है इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो दोस्तों अभी हमने जाना bus topology, अब जानते हैं हम ring topology के बारे में। अब जानेंगे, अगर समय रहा तो दोस्तों तो इसी वीडियो में Topology कवर करने की कोशिश करूंगा, लेकिन नहीं हुआ तो दोस्तों अगला वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा। तो, तो दोस्तों जैसा कि हमने अभी जाना था bus topology के बारे में, हमने अच्छे से डिस्कस की थी, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज पे भी अच्छे से डिस्कस की थी। अब हम जानेंगे ring topology. दोस्तों अगर समय रहा तो इसमें ही कवर करने की कोशिश करूंगा सभी Topology को। और दोस्तों अगर किसी वजह से वीडियो लंबा हुआ तो दोस्तों अगले वीडियो में बनाकर वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो चलिए फिलहाल हम जानते हैं ring topology. Ring topology क्या है दोस्तों? ring topology से मतलब एक सर्कल यानी कि छल्ला, एक छल्ले टाइप से कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं। पहले थ्योरी समझ लेते हैं फिर प्रैक्टिकली समझेंगे। In ring topology all computer are connected to a circle, यानी कि सभी कंप्यूटर्स जितने भी ring topology में कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं वो सभी एक सर्कल के रूप में, यानी कि सर्कल के रूप में, यानी कि रिंग के रूप में कनेक्टेड होते हैं एक के बाद एक। Ring topology use a token passing protocol. दोस्तों ring topology में क्या होता है, टोकन पासिंग प्रोटोकॉल का यूज होता है। मान लीजिए कैसे दोस्तों, मान लीजिए ए कंप्यूटर है, ये बी कंप्यूटर है, ये सी कंप्यूटर है, ये डी कंप्यूटर है। तो मान लीजिए ए कंप्यूटर डी कंप्यूटर को डाटा सेंड करेगा, ए कंप्यूटर बी कंप्यूटर को डाटा सेंड करेगा। और दोस्तों एक बात और है इसमें, डाटा जो ट्रेवल होता है ओनली वन डायरेक्शन, यानी कि एक ही डायरेक्शन में डाटा ट्रेवल हो रहा था। ये नहीं कि ये इसकी डायरेक्शन इधर को है डाटा ट्रांसमिट करने की, तो डी कंप्यूटर को डाटा सेंड करना है इसको, तो ऐसा नहीं है कि ये इधर को ना होके ये इधर को डाटा सेंड कर दे क्योंकि इसके पास है। दोस्तों ऐसा नहीं है, only one direction data transmit करने के लिए एक ही डायरेक्शन में डाटा को ट्रांसमिट करता है। दोस्तों सबसे पहले ए कंप्यूटर डी कंप्यूटर को डाटा सेंड करेगा तो क्या होगा, ए कंप्यूटर का टोकन बी के पास जाएगा, बी कंप्यूटर चेक करेगा एड्रेस, ये एड्रेस देगा कि डी कंप्यूटर का एड्रेस देगा कि डी कंप्यूटर पे डाटा जाना है, तो एक कंप्यूटर बी कंप्यूटर को डाटा सेंड करेगा। टोकन मतलब ये इसका, इसके, इसका टोकन आएगा, ये चेक करेगा क्या एड्रेस मेरा है, अगर इसका होगा तो रिसीव करेगा, नहीं है तो आगे सेंड कर देगा। रिपीटर डिवाइस, दोस्तों इसमें क्या होता है, रिपीटर डिवाइस वर्क करता, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक सिग्नल आए हैं तो कुछ सिग्नल वीक भी हो जाते हैं, तो रिपीटर डिवाइस क्या करता, उन सिग्नल्स को रीजनरेट करता दोस्तों, दोबारा रीजनरेट करके फिर दोबारा इस पे आएंगे। अगर इसका डाटा है तो आगे सेंड करेगा, नहीं तो रिसीव करेगा, लेकिन डाटा तो डी का है तो डी पे जाएगा तो ये टोकन, टोकन को आगे पास कर देगा सी के पास। ऐसे ही सी चेक करेगा क्या एड्रेस मेरा है या डाटा मेरा है, एड्रेस चेक करेगा, अगर नहीं है तो डी को चेक कर देगा और डी को इसका जो भी डाटा था वो डी को मिल जाएगा। दोस्तों ये है टोकन पासिंग प्रोटोकॉल का इसमें यूज होता है। In ring topology data travel only one direction, जैसा कि हमने अभी बताया कि डाटा ट्रांसमिट जो होता है इसमें ओनली वन डायरेक्शन, यानी कि एक ही दिशा में डाटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि डी कंप्यूटर के इसके पास है तो इधर से डाटा सेंड कर देगा दोस्तों, ऐसा नहीं है। अब जान लेते हैं ring topology work as repeater device. दोस्तों जैसे कि हमने बताया कि ring topology में रिपीटर डिवाइस वर्क करता है। रिपीटर डिवाइस क्या करता है, यहाँ से यहाँ तक जब सिग्नल आए हैं तो कुछ सिग्नल्स वीक भी हुए होंगे, तो उन जो सिग्नल्स वीक हो जाते हैं दोस्तों तो रिपीटर डिवाइस क्या करता है, उन सिग्नल्स को रीजनरेट करता है, यानी कि दोबारा से आगे सेंड करता है, जिससे कि डाटा प्रॉपरली आगे सेंड हो जाए। तो दोस्तों अभी तक हमने जाना ring topology के बारे में, थोड़ी सी सिंपल सी थ्योरी है, आप आसानी से एग्जाम में इसको लिख सकते हो। दोस्तों मैं वैसे तो कवर करने की कोशिश करूंगा, लेकिन नई Topology कवर होती है तो अगले वीडियो में अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों अभी तक हमने जाना, अभी तक हमने जाना ring topology. अब इसके डिसएडवांटेज और एडवांटेज और डिसएडवांटेज जान लेते हैं। तो चलिए इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज जान लेते हैं। दोस्तों लिखने के लिए तो जगह नहीं है, लेकिन ऐसे ही समझा देता हूँ जैसा bus topology में बताया था। तो दोस्तों इसका सबसे एडवांटेज क्या है, it is easier to install. दोस्तों इसे आसानी से इंस्टॉल किया जा सकता है। दोस्तों सिंपल है, जैसे कि दिख रहा होगा एक सर्कल टाइप की एक छल्ला है, यानी कि केबल है, उस केबल से सभी कंप्यूटर एक के बाद एक, एक के बाद एक कनेक्टेड है। ये इसका एडवांटेज है। और इसका <coughs> in ring topology all station have equal access. ये जितने भी कंप्यूटर हैं या जितने भी स्टेशन हैं, मान लीजिए ये भी एक कंप्यूटर है, ये भी कंप्यूटर, ये भी कंप्यूटर, ये भी कंप्यूटर, सब एक, एक केबल के थ्रू आपस में कनेक्टेड है। तो दोस्तों ये क्या है, सभी इक्वल एक्सिस, सभी बराबर का एक्सिस रखते हैं। ये नहीं कि कोई एक सर्वर होगा बाकी सब नोड्स होंगे, ऐसा नहीं है। इसमें सभी अपने में सर्वर है और सभी आप अपने में क्लाइंट है, क्योंकि डाटा जब सेंड हो रहा तो सभी के पास प्रॉपरली जा रहा हो, जा रहा है, जिसका डाटा उसी के पास जाएगा, लेकिन सभी इसमें बराबर यानी कि इक्वल एक्सिस होते हैं दोस्तों। इन और दोस्तों इसका एडवांटेज है, in ring topology all device exchange as a repeater device. दोस्तों जैसे कि हमने बताया था कि ए रिपीटर डिवाइस पर वर्क करती है ring topology में, ये सभी डिवाइस क्या करते, एक्सचेंज करते डाटा को रिपीटर डिवाइस की मदद से। दोस्तों ये इसके एडवांटेज थे। और अब हम इसके बात करेंगे डिसएडवांटेज। तो इसका डिसएडवांटेज हो जाएगा दोस्तों, in ring topology if one node fail effect to other, यानी कि मान लीजिए एक कंप्यूटर बंद हो जाए तो पूरे ही नेटवर्क पे उसका इफेक्ट पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि मान लीजिए यहाँ से ये कंप्यूटर बंद हो गया तो केबल ब्रेक हो गई तो ये तो इफेक्ट पड़ना ही है। तो इसलिए दोस्तों ये इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि वन नोड फेल हो जाए तो पूरा ही नेटवर्क बंद हो जाएगा दोस्तों। और दोस्तों if the main cable break after the whole network, यानी कि स्टॉप हो जाएगा पूरा ही नेटवर्क। यानी जैसा कि हमने पिछले वीडियो में जाना था मैन केबल ब्रेक बोन ब्रेक हो जाए तो नेटवर्क बंद हो सकता था। तो यहाँ पर भी ये अगर जो केबल है जिसमें सर्कल टाइप की केबल है जिसमें कंप्यूटर कनेक्टेड है, अगर ये केबल ही ब्रेक हो जाए तो दोस्तों सभी यानी कि जितने भी कंप्यूटर है वो काम करना बंद कर देंगे। मान लीजिए यहाँ से केबल ब्रेक हो जाए तो ये यहाँ से यहाँ को सिग्नल जाएंगे नहीं। मान लीजिए एक कंप्यूटर ने डी कंप्यूटर को डाटा सेंड किया तो इधर को तो ये डायरेक्शन, इधर को तो ये डाटा सेंड कर नहीं सकता, करेगा तो इधर को ही। लेकिन जब यहाँ पर ब्रेक है तो क्या डाटा यहाँ आगे ए बी के पास आएगा? जब डाटा बी के पास नहीं आएगा तो सी के पास तो जाएगा नहीं, क्योंकि केबल ब्रेक है। तो ये इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। तो दोस्तों अभी तक हमने जाना था bus topology और ring topology. तो दोस्तों मैं समझता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा, क्योंकि वीडियो भी काफ़ी लंबा सा हो रहा है। तो अभी इसी वीडियो, इससे अगले वीडियो में हम अच्छे से अगली Topology में डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगला वीडियो जरूर देखना, और अगर इससे पिछला वीडियो नेटवर्क वाला नहीं देखा तो देख लेना, बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने जाना Topology. तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना और अधिक लोगों को हमारा वीडियो शेयर करना। दोस्तों अगर आप ऐसे ही हमें फॉलो करते रहे तो दोस्तों बहुत ही जल्दी मैं आपका दोस्त विकास कुमार एच टी एम एल और एच टी एम एल और I T tools and business system, जैसा कि इंटरनेट टेक्नोलॉजी की क्लास तो हमारी प्रॉपरली यानी कि चल ही रही है नेटवर्क बेसिस की, I T tools की और एच टी एम एल की और सी लैंग्वेज की क्लास भी अगर आप कमेंट में बताओगे तो बहुत ही जल्दी हम स्टार्ट कर देंगे दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आप कमेंट में बताओगे तो मैं आपके लिए तीन अगली क्लास भी यानी कि IT की भी और एच टी एम एल की भी और प्लस सी लैंग्वेज की भी क्लास स्टार्ट कर दूंगा। दोस्तों सी लैंग्वेज की जगह पाइथन आई है। मैं अगर दोस्तों जैसा कि काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि सी के बारे में बताओ कि सी हल्का है या फिर पाइथन लैंग्वेज कैसी है, सी लैंग्वेज कैसी है, तो उस पर मैं बहुत ही जल्दी वीडियो बनाकर अपलोड करने वाला हूँ। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे चैनल पर बीके टेक्निकल ग्रुप में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। दोस्तों अगले वीडियो में भी हम जानेंगे Topology, क्योंकि अभी Topology का टॉपिक समाप्त नहीं हुआ है, अभी वो काफ़ी लंबी प्रोसेस है दोस्तों। हालांकि मैं बता सकता था कि Topology में ये परिभाषा यानी कि डेफिनेशन ना लिख के, जैसे कि और यूट्यूबर बताते हैं कि एक केबल है, एक केबल के थ्रू बाकी सब कंप्यूटर कनेक्टेड है, ये इसके वर्क, ये सब कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड है, ये टोकन पासिंग प्रोटोकॉल का यूज होता है, रिपीटर डिवाइस वर्क करता। दोस्तों ऐसे में बताता तो हो सकता कि बहुत ही जल्दी अब तक ये छः की छः Topology बता देता। लेकिन दोस्तों वो ऐसा बताने से कोई, मुझे तो लगता नहीं कि कोई बड़ा फ़ायदा था। आपको लगता है? नहीं था, क्योंकि दोस्तों जब तक आपकी अच्छे से समझ में नहीं आ जाएगा तब तक उसको पढ़ने का या समझने का कोई फ़ायदा या कोई औचित्य नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों इसीलिए अब हम अगले वीडियो में जानेंगे जो कि हमारी चार Topology बची हुई है उनके बारे में हम अगले वीडियो में अच्छे से डिस्कस करेंगे। एडवांटेज डिसएडवांटेज जैसा है पीछे अभी हमने बात की ऐसे ही आगे ही बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा होता जा रहा है, इसलिए दोस्तों जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।